वे सबसे महान फुटबॉलर है या नहीं इस पर तो डिबेट चलता ही रहेगा लेकिन उनके वर्क एथिक की कहानिया प्लेयर्स, कोचिस और टीम मेंबर्स सबसे सुनने मिलती है मेरा क्रिस्टियानो रोनाल्डो के वर्क एथिक पर ध्यान तब गया जब एक इंटर्वियू में विराट कोली कहते हैं कि मेरी ट्रेनिंग और शेडियूल तो ट्रेनर प्लैन करता है फिर भी मैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो से इंस्पिरेशन लेता हूँ मैंने सुना है कि मैसी जीनियस है लेकिन अपनी मेहनत की वज़े से रोनाल्डो एक कदम आगे रहते है 2003 और 4 सीजन के दोरान मैंचिस्टर युनाइटिट के असिस्टेंट मैनेजर ने क्रिस्टियानो रोनाल्डो को अपने ओफिस बुलाया देखो बहुत सीधी बात है केवाल एक अच्छा प्लेयर होना काफी नहीं है उपर वाले ने तुमको टैलेंट और मौका दिया है दुनिया का बेस्ट प्लेयर बनने का अगर तुम उस दिशा में आगे बढ़ना चाहते हो तो मेरा पूरा सपोर्ट होगा अगर तुम एक एवरिज प्रोफेशन प्लेयर रहना चाहते हो तो मैं तुम्हारे साथ दूसरे प्लेयर्स जैसा ही बहुत कम यंग प्लेयर्स के अंदर टैलेंट, स्ट्रॉंग पर्सनेलिटी और परपस एक साथ मौजूद होता है कुईरों कहते हैं कि एक दिन देर शाम को मैंने अपनी ओफिस की खिड़की से कुछ पेड़ों को हिलते देखा मुझे लगा कि मेडिया या दूसरे कलब वाले जासूसी कर रहे हैं मैंने सिक्योरिटी बुलाई तो पता चला कि रोनाल्डो जंगली पेडों में अकेले प्रैक्टिस कर रहा था जब रोनाल्डो के टीम मेट्स प्रैक्टिस के बाद शावर लेने चले जाते थे तब बिल्लिंग के पीछे उबर खाबर पेडों से भरे मैदान में रोनाल्डो अकेले प्रैक्टिस किया करते वे उस जंगली मैदान में बॉल को जूर से किक करते और उबर खाबर मैदान में बॉल के पीछे दोड़ते जिससे वे अनिश्चित बाउंस में ड्रिबलिंग और बॉडी बैलेंस की प्रैक्टिस कर सकें कोई रों कहते हैं कि रोनाल्डो का जबाब शब्दों में नहीं था वे मैंचिस्टर युनाइटेड में लगातार अपना गेम इंप्रूफ करते रहे और 15 साल बाद आज भी रोनाल्डो और भैतर होने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग वर्क एथिक के पिछले वीडियो में देख चुके हैं कि वर्क एथिक शुरू होता है हमारे माइंड सेट, हमारे बिलीव सिस्टम से जैसा हम अपने बारे में सोचते हैं, जो हमारा सेल्फ बिलीव है, वही हमारे काम में देखता है क्रिस्टियानो रोनाल्डो के दिमाग की वो दुनिया के सबसे अच्छे एथलीट्स में से एक है इसलिए 33 साल के होने पर भी वो अभी भी अपने शरीर को 20 साल का बनाए हुए है ये मेडिकल रिपोर्ट्स हैं, उनकी नई टीम होविंतिस की उनके शरीर में 7% बॉडी फैट, 50% मसल मास है क्रिस्टियानो फीफा वर्ल्ड कप के सबसे तेज भागने वाले एथलीट है रोनाल्डो के पुराने कोच मोरी कहते हैं, रोनाल्डो कोई मौका नहीं जूगते चैंपियंस लीग का मैच खेलने के बाद जब रोनाल्डो रात को 2 बज़े शहर वापस लोटे तो बाकी लोगों की तरह घर जाने की बजाए टीम के ट्रेनिंग सेंट पहुंचते हैं और वहाँ अकेले एक घंटा वर्काउट करते हैं और क्रायो थेरिपी लेते हैं वर्क एथिक का मतलब जुनूनी होकर रात में वर्काउट करना नहीं है बलकी जब भी मौका मिले जब भी ज़रूरत पड़े एक कदम ज्यादा करने की कोशिश है हम इसे क्रिस्टियानो रोनाल्डो की एलीट मेंटलिटी कह सकते हैं जुवानी मौरी कहते हैं कि उनके वर्काउट में हमेशा इंटेंसिटी, डेडिकेशन और पॉजिटिव एटिट्योग दिखता है हुविन्टिस के मिडफील्डर ब्ले मतुई कहते हैं कि हमने मैंचिस्टर उनाइटेट से उनके ही मैदान ओल्ट्रैफर्ट में कठिन गेम जीता पूरी टीम बहुत ठकी थी, हम लोग सब छुट्टी पर थे, लेकिन ट्रोनाल्डो हमेशा की तरह ट्रेन कर रहे थे मैंने उनसे पूछा कि आप ठके नहीं, आपको रिकवरी की जरूरत नहीं है तो वो कहते हैं कि मैं रात भर से रिकवरी ले रहा था, अब ट्रेनिंग कर रहा हूँ रोनाल्डो होने की वज़य से मुझे ऐसा करना पड़ता है इस कोट से फिर रोनाल्डो के बिलीफ सिस्टम की जलक मिलती है उनके अपने लिए इतने हाई स्टेंडर्स हैं कि उसे मेंटेन करने के लिए उन्हें उस हद तक तयारी करनी पड़ती है नहीं तो वे कभी भी अपनी परफॉर्मेंस से संतुष नहीं हो पाएंगे ऐसा वर्क एथिक बनाने में लंबा समय लगता है जब रोनाल्डो पॉर्चोगल से मैंचिस्टर युनाइटेड आए तो कुिंटन फॉर्चून टीम के साथ खेल रहे थे वे कहते हैं कि मैंने अपनी आँखों से देखा है कि ये प्लेयर सबसे भेतर करने के लिए जुनूनी है वो अपनी ट्रेनिंग और प्रैक्टिस को लेकर बहुत डिसिप्लिन था मैंने कुछ और टैलेंटेड प्लेयर्स देखे हैं शायद क्रिस्टियानों से ज़ादा लेकिन हर किसी में इतना मेहनत करने की इक्षा नहीं होती शूटिंग, ड्रिबलिंग, स्टैप ओवर्स, वेट ट्रेनिंग, कार्डियो, एंडियोरेंस और हर ट्रेनिंग के हर सेशन में रोनाल्डो हर किसी से ज़्यादा कर रहे होते हैं पंदरा साल से हर दिन, हर सेशन में वो ऐसा करते आ रहे हैं इसलिए मुझे उनकी प्रोग्रेस देखकर आश्यर नहीं होता और अभी तो उन्हें और आगे जाना है उनके अंदर गजब का आत्मविश्वास है एक तरह का नार्सिसिजम है वो उस यंग एज में स्टार्स से भरी मैंचिस्टर युनाइटेट के ड्रेसिंग रूम में भी जाकर सोच सकता था और पंदरा सालों से यही सोच कर खेल रहा है दोस्तो हम पिछले वीडियो में वर्क एथिक की डेफिनेशन देख चुके है वर्क एथिक का मतलब यह नहीं कि आप पूरे समय काम करते रहो या रात को दो बज़े उटकर वर्क आउट करो या फिर हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क के बीच में डिबेट करते रहो यह आपका बिलीव सिस्टम है जो आपके काम में देखता है और यह बिलीव सिस्टम टैलेंट से नहीं बलकि साल दर साल की महनत और कमिटमेंट से बनता है रोनाल्लो के बारे में जितना समझा उस हिसाब से उनके belief system में दो चीज़े समझ में आती है पहला वो जानते हैं कि वो एक elite level के player बन चुके इसलिए उनका training और performance भी उसी तरह की होगी मतलब अगर आप जानते हों कि आप एक sports car हो तो आप अपने आपको वैसा ही maintain करोगे वैसा ही तेल डालोगे और वैसा ही perform करोगे दूसरा वो जानते हैं कि जब तक वो best नहीं होंगे तब तक उन्हें चैन नहीं मिलेगा वो कभी भी अपने talent के साथ नयाय नहीं कर पाएंगे ना कभी confident और satisfied महसूस कर पाएंगे इसलिए वो हमेशा अपने game और शरीर को बहतर करना चाते हैं अगर ये दोनों बातें उनके belief system में ना होती तो football जैसे competitive और पैसे वाले खेल में जहां हर साल इतने talented players आते हैं केवल Christiano के work ethic की बात नहीं हो रही होती अगर आप और मैं भी champions जैसा work ethic बनाना चाते हैं तो छोटे छोटे action लेकर अपना belief system बनाईए अपना work ethic strong कीजिए दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो 12 rules of life के interesting और बहुत कमाने वाले rules देखिए और हाँ चैनल जरूर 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 सबस्क्राइब कीजिए